साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है India News Point के ऊपर। आपने सही पढ़ा कि एक जगह से बाढड़ा से चौधरी धर्मवीर जी ने अपनी हार मान ली है, तो अन्य विधानसभाओं में भी कुछ रिजल्ट रहेगा। ये रिजल्ट जानने के लिए आज हम पहुंचे थे उनके पास ही, क्योंकि वो आए थे आज महेंद्रगढ़ जिले के अंदर और अटेली, नारनौल और उन्होंने उसके पश्चात महेंद्रगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस थी तो उसमें हमने सीधे सवाल जवाब भी करे। आप प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो वीडियो है आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ की पॉइंट्स बनाए हैं ताकि मैं शॉर्टकट में आपको वो सारी बातें समझा सकूं, जैसा कि उन्होंने कहा कि अलग-अलग विधानसभाओं पर किस प्रकार से उनका रिजल्ट रहेगा। तो आप बने रहिए हमारे साथ India News Point पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, महेंद्रगढ़ भिवानी जो सीट है वो काफ़ी हॉट सीट रही और इसके ऊपर जो मतदान हुआ उससे पहले काफ़ी गर्मा गर्मी रही और खूब मतलब जो है ना नामांकन रैली कह लो या दूसरी अन्य स्टार प्रचारक कह लो उनको बुलाया गया। और सीधे पॉइंट पे चलते हैं, काफ़ी जनसभाएं वगैरह सब कुछ हुआ। सीधे पॉइंट पर चलते हैं कि चौधरी धर्मवीर जी जो हैं वो आए आज महेंद्रगढ़ के अंदर और चौधरी धर्मवीर सिंह जी, तो ये धर्मवीर सिंह जी। बाकी मैं आपको बता दूं कि इसके अलावा भी जो हैं हम बहुत सारी वीडियोज़ इस क्रम में लेकर आएंगे जिसमें हम रावदान सिंह जी के बारे में भी चर्चा करेंगे और चौधरी धर्मवीर जी या फिर रावदान सिंह जी जो भी हारे या जीते उनके कारणों को बताएंगे, एग्जिट पोल भी देंगे, सारी चीज़ें करेंगे। लेकिन फिलहाल जो आज जो इन्होंने मानी है हार की, बाढड़ा से हम हार रहे हैं, तो वो सब चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। कुछ पॉइंट्स मैंने बना लिए हैं, इन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए रिमाइंडर के तौर पर मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूं कि चौधरी धर्मवीर जी ने आज क्या कहा। खास तौर पर इन्होंने पहली बात पहली बात इन्होंने जो बोली वो ये कहा कि ये सीट के विनर है। महेंद्रगढ़, भिवानी, चरखी दादरी तीनों जिलों के अंदर जो है ये चुनाव था और इनके सामने रावदान सिंह जी थे। तो आपको क्या लगता है कौन जीत रहा है? इनका कहना है कि सीट हम जीत रहे हैं, बीजेपी जीत रही है, चौधरी धर्मवीर जी जीत रहे हैं। दूसरा इन्होंने कहा कि बाढड़ा हम हार रहे हैं। अब जब इनसे सवाल किया गया कि साहब बाढड़ा क्यों हार रहे हो, तो इन्होंने बताया कि बाढड़ा विधानसभा का नेचर अलग है और वो उन्होंने सारी बातें बताई, मतदान किस प्रकार से हुआ, पहले इतिहास में जाकर भी इन्होंने काफ़ी साल पहले की बातें बताई कि वो किस प्रकार से वोटिंग वगैरह करते, तो उनका नेचर थोड़ा सा अलग है। कुछ इस प्रकार की बातें इन्होंने यहाँ पर बताई। अब बात करते हैं इससे आगे कि दादरी का भी जिक्र आया उसी समय, तो इन्होंने कहा कि दादरी में इन्होंने कोई क्लियर जीत भी नहीं बताई, कोई टक्कर भी नहीं बताई, लेकिन बोले कि दादरी में हम आगे हैं। और आ, सवाल करने पर इन्होंने बताया कि दादरी में आगे हैं। इसके बाद इन्होंने चार अपनी तरफ से बेस्ट विधानसभाएं बताई जिसके अंदर ये जीत रहे हैं। तो चौधरी धर्मवीर जी ने जो नौ की नौ विधानसभाएं हैं उसके बारे में अगर हम चर्चा कर रहे हैं तो मैं एक बार लिख लेता हूँ यहाँ पर आप लोगों के समक्ष कि किस प्रकार से जो है ना इन्होंने अलग अलग विधानसभा की, जैसे जो फर्स्ट नंबर विधानसभा की जो बातचीत हुई वो बाढड़ा की बातचीत हुई और बाढड़ा में इन्होंने कहा कि हम हार रहे हैं। दूसरी जो विधानसभा है इनकी वो विधानसभा बताई इन्होंने चरखी दादरी, हम इसको शॉर्टकट में दादरी लिख रहे हैं। इसमें इन्होंने कहा कि हम आगे हैं। फिर इसके बाद इन्होंने चार विधानसभा गिनाई, जिन चार विधानसभाओं के अंदर जो है ये आगे बताया इन्होंने अपने आप को, जिसमें इन्होंने बताया कि मैं तोशाम में आगे हूँ, साथ में भिवानी के अंदर भी हम आगे हैं, और इसके साथ इन्होंने अटेली को भी बताया कि हम अटेली में भी आगे हैं और नारनौल में भी आगे हैं। इन चार विधानसभाओं में इन्होंने कहा कि हम काफ़ी आगे हैं, अप में हैं, मतलब हमारे वोट ज़्यादा हैं in comparison to Ravdan Singh ji और अदर कैंडिडेट्स। यहाँ पर इन्होंने कुछ खुल के तो नहीं कहा, लेकिन हाँ इन्होंने ये कहा कि हाँ हम आगे हैं। और इसके बाद अगर हम बात करें तो जैसे आपकी फिर सात नंबर, आठ नंबर और नौ नंबर ये विधानसभाएं बच जाती हैं, जिसमें आपका सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर में एक तो है, जैसे मैं पॉइंट टू पॉइंट जैसे जो लिख रखा है उसी के हिसाब से बताता हूँ आपको। जैसे नांगल चौधरी और महेंद्रगढ़ के बारे में अगर हम बात करें तो इसके बारे में इन्होंने कहा कि श्रीमान हम नांगल चौधरी और नांगल चौधरी और आपका महेंद्रगढ़, इसमें हम हम कुछ नहीं कह सकते, मतलब फ़िलहाल आप कह सकते हैं कि इसमें अपने आप में टक्कर है। ये जो जो इन्होंने विधानसभाएं बताई इसमें अपने आप में टक्कर है। अब इसके बाद एक लोहारू जो है वो रह गई आपकी, और जो लोहारू जो सीट है उस सीट के ऊपर क्या कर, मतलब सॉरी सीट नहीं विधानसभा जो है, इस सीट पर भी ये अपने आप को मार्जिन बताते हुए नजर आए थे। और वहाँ वैसे आपको क्या लगता है कौन जीत रहा है? यहाँ पर इन दो सीटों का इन्होंने खास तौर पर जिक्र किया और साथ में थोड़ा सा चरखी दादरी भी कह लीजिए, थोड़ा सा इधर लोहारू भी कह लीजिए। इन चार विधानसभाओं को अच्छा बताया, इन चार विधानसभाओं को मतलब उन्होंने जो भी कहा उनकी जो भी शब्दावली थी, लेकिन हम अगर ये कह लें कि ये टक्कर में है तो आप ये सोच कर देखिए कि कौन जीतने वाला है। चौधरी धर्मवीर जी की तरफ से कहा गया कि badhra के अंदर हम हार रहे हैं, बाकी जो विधानसभा है उसमें हम जीत रहे हैं। और मार्जिन क्या रहेगा अंकों में तो नहीं बताया गया, लेकिन इन्होंने जब चार जो बताया है तो मतलब इसमें अपनी जीत जो है सुनिश्चित है और बाकी में आप टक्कर समझ सकते हैं। चार जून को रिजल्ट है और चौधरी धर्मवीर जी हर बार जीतते आए हैं अपने अलग अलग इलेक्शंस में। आपको क्या लगता है आपकी बार जीतेंगे या नहीं जीतेंगे? उनसे कुछ सवाल हमने जैसे सीमा और अन्य गांव में जो नाराज़गी थी उसके बारे में करें तो उन्होंने कहा कि ये मतदाता का मूड था और जो जिन गांव में एक दो तीन गांव में विरोध हुआ तो वहाँ पर लोग जो थे वो या तो कांग्रेसी थे, वो प्री प्लान कर रहे थे, उनके राहुल गांधी जी के साथ फोटो थी, कुछ इस तरह की बातें उन्होंने करी। इसके साथ ही जब उनसे पूछा गया कि चार लाख वोटों से जब आप जीते थे और अब आप जो अपनी जीत बता बता रहे हैं, जैसा कि उन्होंने नारनौल ने बताया कि उनचास हज़ार पचास हज़ार जो है उनकी इस आंकड़े से उनकी जीत हो जाएगी। और ऐसे ही जैसे यहाँ पर पहुँचे तो शर्मा जी भी यहाँ पर मौजूद थे महेंद्रगढ़ के अंदर, तो महेंद्रगढ़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सत्तर हज़ार से एक लाख वोटों की तक की बात आई। तो हमारा जब सवाल उनके पास गया कि चार लाख से सत्तर लाख तो सॉरी चार लाख से सत्तर हज़ार या उनचास हज़ार पर आ गए हैं, क्या कहेंगे इस विषय पर? तो उन्होंने कहा कि ये मतदाता का अपना एक इंटरेस्ट है और जो है बीजेपी पार्टी को वोट गया है। स्पेशली अगर हम बात करें तो उन्होंने एक हलवे की मतलब जो है ना बात करके भी समझाया कि अगर आपको हर रोज़ हर रोज़ हर रोज़ हलवा मिले तो उसके बाद आप एक दिन ये कह दोगे महीने बाद कि भाई चटनी बना लो। तो कुछ इस प्रकार से उन्होंने कहा कि मतदाता का मूड है और ये शिफ्ट हो सकता है और जो है हम जीत रहे हैं, और ये कहकर उन्होंने अपनी इस सवाल पर बात ख़त्म कर दी। अच्छा, इसके बाद अगर इसके बाद अगर हम बात करें तो एक सवाल हमने ये भी पूछा था उनसे कि राव इंद्रजीत जी आए, क्या लगता है क्या उनका इम्पैक्ट रहा? तो उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहा राव साहब का आने से, और अटेली में बढ़त आप खुद बता भी रहे हैं अब। तो उन्होंने कहा कि राव इंद्रजीत जी के आने से काफ़ी फ़ायदा रहा। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी जी के आने से क्या फ़ायदा रहा? तो उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी जी के नाम से तो चुनाव ही है, प्रधानमंत्री एक सही प्रधानमंत्री देश के लिए चुनना है, तो इसी वजह से लोग भी जो हैं जो कमल का बटन दबा रहे हैं, और कमल का बटन मेरा नहीं, ये भाजपा पार्टी की ओर से कमल का बटन जिसके पास भी होता है वो जीतता, क्योंकि पूरे देश को जो है आगे लेके हमें जाना है और इस वजह से लोग कमल का बटन दबा रहे हैं। इसके अलावा जो है हमने एक आध सवाल और भी पूछा और उसमें उन्होंने बताया कि अगर वो बन जाते हैं तो क्या करेंगे, तो उनके फोकस रहेगा दो चीज़ों पर ख़ास तौर पर, एक रहेगा सिंचाई जो पानी है वो, और दूसरा जो है उनका रहेगा कि रोज़गार के अवसर भी उत्पन्न होंगे तो हम इंडस्ट्री जो है वो यहाँ पर लगाने का प्रयास करेगा, क्योंकि हम करेंगे क्योंकि हमारे कनेक्टिविटी जो है वो अच्छी हो चुकी है, हमारे सड़कें जो हैं वो अच्छी बन चुकी हैं। अब बस हमें जैसे आईएमटी खुडाना या फिर लॉजिस्टिक हब है, इन सभी में जो है अपना इंडस्ट्री को डेवलप करना है, उससे रोज़गार भी मिल जाएगा और यहाँ पर एरिया के अंदर जो है ना डेवलपमेंट भी होगा। तो ये दो जो विषय थे इनके ऊपर ये विशेष तौर पर आने वाले पाँच साल के अंदर काम करेंगे। और ये उन्होंने कहा कि बाढड़ा हम हार रहे हैं, दादरी, नांगल चौधरी, महेंद्रगढ़ और लोहारू के अंदर सिचुएशन अलग है, बाकी चार विधानसभाएं उनको लग रहा है कि वो जीत में है। तो आप क्या सोचते हैं कि ये किस प्रकार से जीत में है? आप अपनी राय अवश्य दें। आप ये इस बात का ध्यान रखें कि चार जून अभी काफ़ी आगे है, उससे पहले हम आपको जिस प्रकार से धर्मवीर जी ने कहा है उस प्रकार से रावदान सिंह जी जो कहेंगे उसके बारे में बताएंगे, अपनी तरफ से भी कुछ एग्जिट पोल देंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि किस प्रकार से जो है ना जीतने या हारने के कारण बन सकते हैं रावदान सिंह जी के हारने या जीतने के, या फिर चौधरी धर्मवीर जी के हारने या जीतने के, वो भी हम आपको जल्दी बताएंगे। आप बने रहे हमारे साथ India News Point पर। बाकी आप क्या सोचते हैं किसमें आगे रहेंगे विधानसभा वाइज, कमेंट में अवश्य बताएं। कौन जीतेगा लोकसभा चुनाव महेंद्रगढ़ भिवानी सीट से, ये भी अवश्य बताएं। देश में कौन बनेगा प्रधानमंत्री। और India News Point को प्यार देने के लिए दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।